सर्दियों के सीज़न में या तो सभी को gajak पसंद आती है या तो चिक्की, लेकिन आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ, आप gajak भी भूल जाएंगे और चिक्की भी भूल जाएंगे और पूरी सर्दी इसको बना के स्टोर करके रखिए और इन्जॉय कीजिए कि ये रेसिपी आप सभी को gajak भी भुला देगी। हाँ, और बहुत ही टेस्टी लगेगी। एक बार अपने घर पे बना के ज़रूर देखिएगा। देखने में ये लग रही है ना बहुत ही डिलीशियस। तो चलिए देख लेते हैं।
आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Renu the kitchen channel पे। तो अगर दोस्तों आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं ये रेसिपी।
तो चलिए इसके लिए हमें सामान चाहिए। यहाँ पे मैंने एक कप ले ली है तिली। तिली हमें वाइट वाली चाहिए और एक कप जैसे मैंने तिली ली है उससे आधा हम लेंगे मूंगफली के दाने। तो यहाँ पे मूंगफली के दाने ले लिए हैं। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे पहले हम पैन चढ़ाएंगे। पैन पे हम डालेंगे तिली। तो तिली डालने के बाद तिली को हम रोस्ट करेंगे। तो तिली को हमें हल्का ही सा रोस्ट करना है, ज़्यादा लाल नहीं होनी चाहिए। गैस की फ्लेम को हमें कम रखना है और लगातार हाथ चलाते हुए इसको हमें लगातार चलाते रहना है, जिससे ये तिली हमारी अच्छे से रोस्ट हो जाए। तो यहाँ पे तिली हमारी अच्छे से रोस्ट हो गई है। तो इसको मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ, ठंडा होने के लिए रख देती हूँ, जब तिली हमारी ठंडी हो जाएगी। अब इसी पैन में हम मूंगफली के दाने रोस्ट करेंगे। तो द मूंगफली के दाने हमें हल्की फ्लेम पे ही इसको रोस्ट करना है और फिर जितना इसमें छिलके इसके निकल जाएं इतने ही इसे हमें रोस्ट करना है। तो यहाँ पे मूंगफली के दाने रोस्ट होके मैंने एक प्लेट में फैला लिए हैं और इनका छिलका निकाल दिया है मैंने और ये ठंडी हो गई हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम मिक्सर ग्राइंडर में जार में तिली को ग्राइंड करेंगे। तिली हमारी ठंडी हो गई है अच्छे से और फिर इसको रुक रुक के ग्राइंड करेंगे हम। इसको हमें रुक रुक के ग्राइंड करना है, एकदम से चलाना नहीं है। अब देखिए इसको हमें कितना ग्राइंड करना है, ये हमारी तिली दरदरी रहे इतनी। अब हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सेम जाल में हम मूंगफली के दानों को रोस्ट करेंगे, सॉरी ग्राइंड कर लेंगे। रोस्ट तो हमने पहले कर ही ली थी इनको। अब इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। इसको भी हम रुक रुक के ही ग्राइंड करेंगे और फिर एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इन दोनों को हम मिक्स कर लेंगे इसी में डाल के। अब इसमें मैं डाल रही हूँ इलायची जो मैंने कूट ली थी। इलायची का फ्लेवर काफ़ी बढ़िया आएगा इसमें, इसलिए हमने इस इलायची डाल दी है। ये है जायफल। जायफल सर्दियों में बहुत ही बढ़िया होता है खाने के लिए और बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो यहाँ मैंने जायफल किसनी की सहायता से ऐसे हम किस लेंगे, जायफल को इसमें डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ अब मिलाई। तो यहाँ पे घर पे हमारे सेम सभी के घर पे रहती ही है। यहाँ पे आप मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकती हैं मिलाई के बदले, लेकिन मैंने इसमें मलाई ऐड की है। अब पैन रख लेंगे हम, पैन में हम रखेंगे गुड़। तो जिस अब जिस कप से हमने तिली नाप के रखी थी उसी कप से हम गुड़ नाप के रखेंगे। और गुड़ डाल दिया हमने इसमें और फिर इसमें हल्का सा पानी डाल देंगे। गुड़ सर्दियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसको आप सर्दियों में डेली खाइए, इसलिए गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होता है शरीर के लिए। तो आप सर्दियों में इसको डेली खाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया होता है ये गुड़ खाना। अब इसे जब गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे अपनी ये तिली और मूंगफली जो हमने इसमें मिला के रखी थी। जब गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए, अच्छे से बढ़िया सा पक जाए, चाशनी नहीं बनानी है हमें, बस इसमें अच्छे से मेल्ट होके अच्छे से बबल्स आने लगे तब उस टाइम पे हम इसको डाल देंगे। चाशनी वाशनी हमें इसकी कुछ भी नहीं बनानी है। अब इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बढ़िया सी गैस पे इसको पकाएंगे। इसको तब तक पकाएंगे तब तक कि ये पैन ना छोड़ना लग जाए। मैं आपको वो भी दिखाऊंगी कि कब हम इसको उतारेंगे, कब ये अच्छे से पक के रेडी हो जाएगा। तो इसको हम ऐसे ही चलाते रहते हैं। तो सर्दियों का सीज़न है, सर्दियों के सीज़न में सभी को मीठा लगता है और बहुत ही बढ़िया लगता है और gajak सभी को बहुत पसंद आती है। तो gajak में आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ऐसी बढ़िया सी मिठाई जिससे आप gajak भी भूल जाएंगे और आपके घर पे बहुत ही आसानी से बन के रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे ये पैन छोड़ने लगा है, तो इस टाइम पे हम अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। अब हम तवे इस पे प्लेट पे हम घी लगा लेंगे और घी अच्छे से ग्रीस करने के बाद जो हमने पैन में अपना बनाया था उसको पेस्ट को इसमें प्लेट में फैला लेंगे अच्छे से और इसको हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे। तो इसको अच्छे से हम जो लगा है इसमें इसको भी छुटा लेते हैं और हाथों पे हम घी ग्रीस कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो पेस्ट है हमारे हाथों पे चिपकेगा नहीं। तो ये अभी गर्म है, आप जब थोड़ा ठंडा हो जाए तब करिएगा। इससे क्या होगा, आपकी हाथ जलेंगे। ये थोड़े मेरे हाथ जल रहे हैं इस टाइम पे क्योंकि ये गर्म है ना, इसीलिए। अब यहाँ पे ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, हाथों पे दोबारा से घी ग्रीस कर लूँगी मैं और अच्छे से पेस्ट बना लेंगे, अच्छे से इसका डो बना लेंगे। इसलिए ये बढ़िया से हमारी बर्फ़ी बन के रेडी हो जाएगी। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये डो टाइप में रेडी होता जाएगा। तो प्लेटफार्म पे मैंने इसको फैला लिया है और अच्छे से डो बन के रेडी हो गया है इसका। और ये देखिए इसको मैं सिलेंडर शेप में अच्छे से शेप दे दूँगी, ये कुछ ऐसे। तो ये अभी गर्म है, जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा वैसे वैसे ये शेप में आता जाएगा अपने। तो यहाँ पे मैं इसको शेप दे रही हूँ। अब मैं क्या करूँगी, इधर डालूँगी मैं काजू की कतरन जो मैंने अच्छे से कूट ली थी, उनको काजू ले लिया था, इसको मैंने कूट लिया था और इसके बगल में ऐसे डाल देंगे और इसके ऊपर डाल देंगे। आप चाहें तो इधर पिस्ता की भी डाल सकते हैं कतरन, बादाम की भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने काजू की डाली है। इसका फ्लेवर काफ़ी बढ़िया आएगा और देखने में भी बहुत ही डिलीशियस लगेगी, बहुत ही बढ़िया लगेगी। अब इसको हम अच्छे से इसके ऊपर कोट कर लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे। ठंडे होने के बाद ये बढ़िया सा सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे ये ठंडी हो गई है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। कट करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी ये कितनी बढ़िया हमारी बर्फ़ी बन के रेडी हुई है। आप केक पीस भी भूल जाएंगे, बिल्कुल दानेदार ये हमारी मिठाई बन के रेडी हुई है। इसको मैं अभी आपको काट के भी दिखाती हूँ कितनी बढ़िया हमारी ये मिठाई परफेक्ट बन के रेडी हुई है। आप गजक इसमें सभी का टेस्ट आ जाएगा आपको। देखने में आपको मिल्क केक जैसी दिखेगी, खाने में गजक जैसी और चिक्की जैसी। तो ये देखिए बिल्कुल ठंडी हो गई है ये। और ये देखिए मैंने पीस करके रख ली है। ये देखिए इसको उठाती हूँ, ये देखिए कितनी बढ़िया दानेदार आपको भी दिख रही होगी कितनी दानेदार ये हमारी मिठाई बन के रेडी हुई है। देखने में कितनी बढ़िया लग रही है, बिल्कुल सेट हो गई है अच्छी तरीके से। और ये आप अपने घर पे बनाइए, स्टोर करके रखिए और गजक तिली भूल जाएंगे। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय, फिर मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।